अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बेसन और भिंडी से बनने वाली बहुत ही मज़े की और यूनिक recipe. I hope आप इसे पसंद करेंगे। सबसे पहले जी आधा किलो भिंडी ली है, इसे अच्छी तरह काट लेंगे छोटे पीसेस में। थ्री टेबल स्पून बेसन ऐड कर देंगे, हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे जब तक कि बेसन और पाउडर मसाले जो अच्छी तरह भिंडी के ऊपर चिपक ना जाए, मिक्स ना हो जाए। अब कर लेते हैं जी नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप में एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। हाफ़ कप मैंने ऑयल ऐड किया है। उसके बाद जी इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज काट के डाल देंगे, चॉप कर लेंगे बारीक बारीक और इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और यहाँ पे देखिए प्याज लाइट गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे जब तक कि इसकी कच्ची स्मेल दूर ना हो जाए। तो फ्रेंड्स आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है। बहुत ही मज़े की भिंडी आपने इससे पहले कभी नहीं खाई होगी। दो मीडियम साइज़ के टमाटर डालेंगे, इसके बाद जी हल्दी डालेंगे, हाफ़ टी स्पून डाल देंगे, नमक डालेंगे हाफ़ टी स्पून। इसके बाद जी इसमें जाएगा लाल मिर्च का पाउडर वन टेबल स्पून, थोड़ी स्पाइसी रखेंगे इसे। और अब जाएगी इसमें हाफ़ टी स्पून हम ज़ीरा पाउडर और हाफ़ टी स्पून इसमें धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। अब डालेंगे इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें और थोड़ा सा चिकन का पाउडर ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून के बराबर। फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून ज़ीरा इसमें साबुत ऐड कर देंगे, इससे बहुत अच्छा भिंडी में फ्लेवर आएगा। इन सभी मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर लें, थोड़ा सा पानी डाल के भून लें। कर लेते हैं जी नेक्स्ट स्टेप, ऑयल को हीट करेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे भिंडी जो हमने बेसन लगा के रखी थी। लो टू मीडियम फ्लेम होनी चाहिए और इसके ऊपर हम अपनी भिंडी को फ्राई करेंगे। और जब भिंडी फ्राई हो जाए तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। एक दो बैचेस में ये भिंडी फ्राई हो जाएगी। और यहाँ पे देखें माशाल्लाह कितनी अभी से खूबसूरत लग रही है। इसे आपने जलाना नहीं है, बस हल्का सा आपने इसे गोल्डन सा कलर दे लेना है। और अभी जो मसाला हमने रेडी किया था उसके अंदर इस भिंडी को हम ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह मसाले के साथ हमने मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए इसे मिक्स कर रहे हैं। I hope friends कि आपने इससे पहले इस तरह की भिंडी खाई हो और इंशाल्लाह ये recipe आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे देखिए इसके ऊपर हम फ्रेश धनिया डालेंगे आधी प्याली और चलते हैं जी इसकी फ़ाइनल लुक की तरफ। तो फ़ाइनल लुक आप देख लें माशाल्लाह से कितनी टेम्पटेटिंग और बहुत ही मज़े की है। नान के साथ, चपाती के साथ एंजॉय करें। वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब करना ना।